नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका शेयर में। और आज इस वीडियो में मैं UP GK का पूरा निचोड़ लेके आया हूँ। मतलब आप इस वीडियो को देख लीजिए। अभी देखिए, कल परसों में आपका यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम है। देखिए, यूपी पुलिस कांस्टेबल में UP GK से लगभग चार से पाँच क्वेश्चंस आएंगे। अगर केवल आप इस वीडियो को भी देख लें जिसमें मैंने सारे टॉपिक क्लियर, मतलब सारे जितने भी UP GK में आते हैं टॉपिक, वो सारे मैंने इसमें कवर करे हैं। आप इसको देख के लगभग चार से पाँच नंबर आप आराम से अचीव कर सकते हो। देखिए इसमें तरीका क्या है, एक बार अभी देखिएगा, एक बार एग्जाम से थोड़ी देर पहले देखिएगा, ठीक है। वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं बनाऊंगा, इसलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं क्षेत्रफल की। तो देखो, क्षेत्रफल जो है वो है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। इसमें थोड़े से कभी कभी अल्फ़ाबेट जो नंबर्स होते हैं थोड़े से चेंज हो जाते हैं। तो अप्रॉक्स जो है वो दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। पूर्व से पश्चिम की जो लंबाई है यूपी की वो 650 किलोमीटर है। उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है वो 240 किलोमीटर है, ठीक है। स्थापना दिवस जो है वो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को पुनर्गठन हुआ था, तब स्थापना हुई थी यूपी की। प्रदेश का जो पूर्व नाम है वो 1836 से उत्तर पश्चिम मतलब प्रांत बोला जाता था। फिर 1877 में संयुक्त प्रांत आगरा और अवध बोला जाने लगा। उसके बाद 1937 से केवल संयुक्त प्रांत, जिसे यूनाइटेड प्रोविंस बोलते हैं, वो बोले जाने लगा। और फिर 26 जनवरी 1950, इसमें वैसे कुछ दिन पहले ये हुआ था, 26 जनवरी 1950 से लागू हो गया था कि यूपी इसको बोला जाएगा, ठीक है। तो ये आपका प्रदेश का पूर्व नाम क्या क्या था। अब राजधानी भी चेंज हुई थी, तो राजधानी जो था अठारह सौ अट्ठावन तक आगरा थी, फिर अठारह सौ अट्ठावन से 1921 तक इलाहाबाद था, मतलब इलाहाबाद मतलब प्रयागराज। 1921 से अब तक जो है वो लखनऊ है, ठीक। यूपी दिवस जो मनाया जाता है वो 24 जनवरी को मनाया जाता है। अभी इस बार वन नेशन वन जो डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट वो 24 जनवरी को ही लॉन्च किया गया था। मंडलों और संभाग की जो संख्या है वो 18 है, 18 मंडल हैं यूपी में। और जिले कितने हैं, 75। जो नए जिले तीन जोड़े गए थे वो थे हापुड़, शामली और संभल। हापुड़ जो है वो दूसरा सबसे छोटा जिला है। अभी हम बात करेंगे सबसे छोटे जिले की। सबसे जो छोटा जिला है वो संत रविदास नगर, जिसे भदोही भी कहते हैं। संभल जो है, संभल इकलौता जिला है जिसमें मुस्लिम पॉपुलेशन जिस जिले में परसेंटेज के मामले में सबसे ज़्यादा है। शामली वो जिला है जो एनसीआर में अभी जुड़ा गया है, तो इस शामली वहाँ पे आंसर के एनसीआर में जो लास्ट जिला जोड़ा गया है वो कौन सा है, तो वो है शामली। विधानसभा सदस्य 404 है, जिसमें से 403 निर्वाचित होते हैं, जिसमें मतलब विधानसभा जिसमें हम वोट डालते हैं। एक जो होता है वो मनोनीत होता है एंग्लो इंडियन का। विधान परिषद में जो है 100 सदस्य हैं, निन्यानवे सदस्य जो है वो चुने जाते हैं और बाकी एक जो है वो एंग्लो इंडियन है, ठीक है। अभी इस वक्त जो हमारे मुख्यमंत्री हैं और जो उप मुख्यमंत्री हैं वो सब विधान परिषद सदस्य हैं। अभी विधानसभा सदस्य 404, जिसमें बीजेपी 325 सीटें जीती थी और अभी उनकी गवर्नमेंट चल रही है यूपी में। लोकसभा सदस्य है 80, यूपी में 80 सदस्य हैं लोकसभा, इसलिए यूपी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, मतलब जिसकी सेंट्रल में गवर्नमेंट बनेगी। तो 80 में से 73 उस टाइम पे जीते थे, फिर दो जो है सीटें बीजेपी हार गई थी।
और पाँच सपा जीती थी और दो कांग्रेस जीती थे, रायपुर, रायबरेली और अमेठी। और पाँच सपा ने जीता था और बीएसपी ने उस वक्त एक भी सीट नहीं जीती थी। और बाद में बीएसपी ने उपचुनाव नहीं लड़ रहे थे और दोनों सीटें जो, एक सीटें जो थी वो राष्ट्रीय लोकदल ने जीती थी, मतलब उनके टिकट से लड़ा गया था जो कैराना वाला था, और एक सीट सपा के, सपा ने जीता था जो गोरखपुर वाली थी। राज्यसभा सदस्य इकतीस होते हैं। उच्च न्यायालय जो है, उच्च न्यायालय प्रयागराज है, मतलब इलाहाबाद। खंडपीठ उसकी एक लखनऊ भी है और बहुत सालों से, क्योंकि बहुत डिस्टेंस बढ़ जाती है। चलिए उसको कभी हम बाद में डिस्कस करेंगे। स्थापना क्या है, अठारह सौ छियासठ स्थापना दिवस है। स्थापना जब हुई थी इसकी उच्च न्यायालय की। न्यायाधीशों की संख्या कितनी है, 160 न्यायाधीशों की संख्या है। नगर निगम क्या है, नगर निगम सत्रह है। सबसे जो नया निगम निगम बनाया गया था वो शाहजहांपुर बनाया गया था। और नगर पालिका परिषद जो है वो एक सौ निन्यानवे है और नगर पंचायत जो है वो चार सौ अड़तीस है, ठीक है। सर्वाधिक विधानसभा सीटों वाला जो जिला है वो इलाहाबाद है बारह, और सबसे कम विधानसभा सीटों वाला जो जिला है वो श्रावस्ती है, महोबा है, चित्रकूट है। इन सब में दो दो जिले मतलब विधानसभा सीटें हैं। प्रदेश में सबसे बड़ा संसदीय क्षेत्र उन्नाव है, ठीक। अब अगले बढ़ते हैं आगे कुछ जो अलग क्वेश्चन है। राजकीय भाषा जो है हमारी वो हिंदी है। दूसरी जो लैंग्वेज बनी है वो उर्दू बनी उन्नीस सौ नवासी से। राजकीय पशु जो है वो बारहसिंघा है। राजकीय पक्षी जो है वो सारस है, क्रौंच भी बोलते हैं। राजकीय वृक्ष जो है अशोक है। राजकीय पुष्प जो है पलाश या टेंस बोलते हैं। राजकीय चिन्ह जो है, अभी देखिए मैंने हल्का सा चिन्ह बनाया है, इससे आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा। होता क्या है, इधर दो मछली बने होते हैं तो इसलिए राजकीय चिन्ह मछली बोल दिया जाता है। तो दो मछली बने होते हैं, ऊपर तीर धनुष बना होता है। और ये एक तरह से इसका ये जो बीच में जो ये लहरें दिख रही हैं, ये संगम दिखाया जा रहा है इलाहाबाद का, गंगा यमुना और सरस्वती का। सरस्वती विलुप्त हो चुकी है लेकिन वो संगम दिखाया गया। तो इस तरीके से राजकीय चिन्ह बना हुआ है। राजकीय खेल जो हमारा है वो राजकीय खेल हॉकी है, ठीक है। अब प्रमुख नदियों की बात करते हैं, उसके किनारे बसे जो प्रमुख शहर, वो केवल मैं यूपी की बात करेंगे। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं गंगा। जो गंगा जी हैं वो एंट्री करती हैं यूपी में बिजनौर से, और वहाँ पे एक बहुत ही जो जगह है वो धामपुर है, वहाँ पड़ता है। उसके बाद हापुड़ के पास पड़ता है गढ़मुक्तेश्वर, जहाँ ये मतलब जितने भी मैं जगह बता रहा हूँ यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा मतलब माने जाते हैं एरिया अपने जो देखिए आसपास के एरिया का उन्हें पता ही होगा, और जो नहीं है तो वो कभी जाइएगा इधर तो इधर एक बार जरूर जाइएगा। राजघाट जो है नरौरा यानी बुलंदशहर में पड़ता है। उसके बाद सोरों कासगंज जो बताया था तुलसीदास की जन्म जन्म स्थल है। बिठूर, फर्रुखाबाद, और फर्रुखाबाद के आगे कान कन्नौज, कन्नौज में रामगंगा गंगा से जी से मिलती हैं। उसके बाद कानपुर, कानपुर के बाद इलाहाबाद, इलाहाबाद में प्रयाग है जहाँ पे गंगा यमुना से मिलती हैं। फिर उसके बाद मिर्ज़ापुर, मिर्ज़ापुर से होते हुए वाराणसी आती हैं, और वाराणसी में थोड़े से आगे जाओगे तो सैदपुर एक जगह पड़ता है, गाजीपुर की तरफ जब जाएंगे सैदपुर एक जगह पड़ता है जहाँ पे गोमती नदी गंगा से मिलती है, ठीक है। वहीं पे शिव जी का मंदिर भी है।
गाजीपुर है, उसके बाद बलिया से होते हुए वो बिहार में एंट्री कर जाएंगी। यमुना नदी की बात करें तो यमुना नदी जो है सहारनपुर से एंट्री करती है यूपी में और मथुरा और वृंदावन होते हुए आगरा, कालपी और कौशाम्बी होते हुए वो वहाँ पे इलाहाबाद में प्रयाग में गंगा से मिल जाती हैं। गोमती नदी पीलीभीत से निकलती हैं, पीलीभीत से निकलते हुए उसके बाद वो लखीमपुर खीरी पहुंचती हैं और उसके बाद सीतापुर जाती हैं और सीतापुर से लखनऊ होते हुए सुल्तानपुर होते हुए जौनपुर और जौनपुर के बाद मैंने बताया जैसे बनारस में वो मिल जाती हैं। घाघरा सरयू नदी जो है वो उसके नदी जो किनारे की कौन सा जो जिला है वो अयोध्या है। नदियाँ कई हैं, ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो थी तो इनको मैंने कवर कर लिया। उसके बाद बात करते हैं उत्तर प्रदेश की जो सीमा है उसमें कौन कौन से राज्य छूते हैं और कितने केंद्र शासित प्रदेश। तो आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश जो है वो यूपी के बॉर्डर को छूते हैं। तो देखिए ईस्ट में जो है वो बिहार और बिहार से कटा हुआ हिस्सा जो है वो झारखंड वो छूता है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ साउथ में छूते हैं और दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान ये वेस्ट से छूते हैं और नॉर्थ में यूके मतलब उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश ये छूते हैं। और ये सात एक जो मैंने बता रखा है ये जिले हैं जो टच करते हैं, मतलब कि कितने जिलों को टच करते हैं इनकी बाउंड्री को, मतलब यूपी के कितने जिलों को टच करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सीमा जो है वो केवल नेपाल से साझा होती है और सात जिले जो है वो टच करते हैं। सबसे लंबी सीमा जो है वो मध्य प्रदेश के साथ है और सबसे जो छोटी सीमा है वो है हिमाचल प्रदेश के साथ। एनसीआर में यूपी के जिले कितने हैं? तो एनसीआर में यूपी के आठ जिले हैं और वो जिले का नाम है गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बागपत, मेरठ, मुजफ्फरनगर, हापुड़, बुलंदशहर और शामली। शामली लास्ट, सबसे लास्ट में जोड़ा गया है, ठीक है, ये याद रखिए। अभी यूपी पुलिस के पिछले एग्जाम में शामली वाला क्वेश्चन आया था। सबसे पूर्वी जिला जो है वो बलिया है, पश्चिमी जिला जो है वो शामली है, उत्तरी जो जिला है वो सहारनपुर है और दक्षिणी जिला जो है वो सोनभद्र है, ठीक है। अब उत्तर प्रदेश थोड़े सेंसस की बात करते हैं तो 2011 की जनगणना अनुसार इतनी जनसंख्या थी, आप देख सकते हैं लगभग 20 करोड़ जनसंख्या। और चीन, भारत, अमेरिका और इंडोनेशिया के बाद पांचवें स्थान पर होता अगर एक देश होता तो। भारत की कुल आबादी में से सोलह दशमलव चार नौ परसेंट जो है उत्तर प्रदेश में रहती है, सत्रह परसेंट लगभग मान सकते हैं। और कुल क्षेत्रफल का सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत जो है जहाँ पे रहते हैं। देश की कुल जनसंख्या में उत्तर प्रदेश जनसंख्या का हिस्सा छठा है, ठीक है। आबादी के हिस्से से दो सबसे बड़े जो नगर है, नगर यानी सिटी की बात हो रही है, तो लखनऊ है, लखनऊ की पॉपुलेशन ये है, कानपुर है दूसरे नंबर पे। लेकिन अगर हम जिले की बात करें, अच्छा ये सारे जो सेंसस है वो 2011 के सेंसस की बात हो रही है। सर्वाधिक आबादी वाले जो तीन जिले हैं वो है इलाहाबाद, सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड एरिया है, उसके बाद मुरादाबाद, उसके बाद गाजियाबाद, ये तीन हैं जिले। सबसे कम आबादी वाले जो तीन जिले हैं वो है महोबा, चित्रकूट और हमीरपुर। तो इस सीक्वेंस में आप याद रख लीजिए, जो सबसे लीस्ट है आप उनको याद रख लीजिए, क्वेश्चन उन्हीं से बनते हैं। अब बात करते हैं जो दस की वृद्धि है, मतलब दस सालों में वृद्धि जिस मतलब जिले में सबसे ज़्यादा जनसंख्या वृद्धि हुई है, तो वो है पहले नंबर पे गौतम बुद्ध नगर और दूसरे नंबर पे गाजियाबाद और तीसरे नंबर पे आपका बहराइच आता है, ठीक है। न्यूनतम दस की वृद्धि वाली मतलब दस सालों में सबसे कम पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है वो है कानपुर नगर, हमीरपुर और बागपत, ये तीन जगह में इतनी पॉपुलेशन इंक्रीज हुई है।
जनसंख्या घनत्व जो है हमारा 2011 के अनुसार 828 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। और पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा जनसंख्या घनत्व जो है, जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, वो बिहार की है। पहले पश्चिम बंगाल की थी, अब बिहार की सबसे ज़्यादा है, ठीक है। अब बात करते हैं शीर्ष जनसंख्या घनत्व वाले जो तीन जिले हैं जहाँ सबसे कम एरिया में सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं, तो गाजियाबाद है तीन हज़ार नौ सौ चौवन और वाराणसी उसके बाद है और लखनऊ तीसरे नंबर पे आता है। तो गाजियाबाद सबसे मतलब कम एरिया में बहुत ज़्यादा लोग रह रहे हैं गाजियाबाद में। न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाले जिले जो हैं वो ललितपुर है। ललितपुर वो जिला है जो तीनों ओर से मध्य प्रदेश से घिरा हुआ है। जैसे हमारा त्रिपुरा जो तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है, वैसी तरह से ललितपुर है और ललितपुर में यूरेनियम पाया जाता है। सोनभद्र जो है वो 270 उसका जो जनसंख्या घनत्व है और हमीरपुर 275। तो ये इलाके जो है खनिज वनिज से भी बहुत ज़्यादा मतलब संपन्न है। तो अब साक्षरता दर की बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश की जो कुल साक्षरता दर है वो 69.72% है और पुरुष साक्षरता दर जो है 79.24 है और स्त्री साक्षरता दर जो है वो 59.26% रही है। साक्षरता वाले जिले बात करें तो गाजियाबाद जो है 85%, गौतम बुद्ध नगर 82.20%, कानपुर नगर 81.31% और सबसे कम साक्षरता वाले जो जिले हैं उसमें सबसे ऊपर श्रावस्ती आता है, ठीक है। अवश्य याद करें इसको जरा थोड़ा सा फैक्ट्स है, इनको जरा ध्यान देख लीजिए। जनसंख्या और क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का देश में स्थान कौन सा है, तो जनसंख्या में तो पहले पे आती है और क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत की कुल जनसंख्या की कितनी प्रतिशत जनसंख्या उत्तर प्रदेश में रहती है, तो सोलह दशमलव चार नौ परसेंट है। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में कितने प्रतिशत पुरुष और स्त्रियां हैं, 52.4% और 47.6% जो है ये यहाँ पे रहती है। 2001 से तो जन जो जितनी वृद्धि हुई है 10 की, तो वो बीस दशमलव जीरो नौ परसेंट वृद्धि हुई है 10 की, मतलब 10 सालों में कितना परसेंट बढ़ गया है। और 1.85% जो है वो बढ़ी है मतलब पर ईयर। अच्छा देखिए, कहीं कोई फैक्ट अगर गड़बड़ हो या गलत हो तो आप उसे कमेंट करके बता दीजिएगा, मैं उसको वापस सही कर लूँगा। सही है, कुछ हो सकता है कि ऊपर नीचे हो जाए। 0 से 6 वर्ष के आयु वर्ग की उत्तर प्रदेश में कुल जनसंख्या कितनी है, तो आप ये देख सकते हैं। 2001 से 2011 के दौरान लिंगानुपात में कितनी वृद्धि हुई है, तो 10 की वृद्धि हुई है, मतलब पहले के मुकाबले 10 बढ़ गया है। प्रदेश में शिशु लिंगानुपात कितना है, तो 899 है। 2011 में सर्वाधिक महिला साक्षरता वृद्धि किस जिले में हुई थी, गाजियाबाद में हुई है। गाजियाबाद ही सबसे ज़्यादा डेवलप कर रहा है इस वक्त। लिंगानुपात की बात करें तो 908 थी 1000 के तुलना में, ठीक है। अब बात करते हैं शीर्ष लिंगानुपात वाले जिले हैं जो है वो जौनपुर, आजमगढ़, देवरिया, तीनों पूर्वांचल के जिले हैं, 1018, 1017, 1013। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा लिंगानुपात है। अनुसूचित जातियों की बात करें कि फैक्ट जो है 2001 की जनगणना के अनुसार, वैसे तो 2001 की में इन्होंने ले लिया है, 2011 में काफ़ी कुछ चेंज हो चुका है।
तो वैसे जनसंख्या जो दृष्टि से अनुसूचित जाति वाला जो राज्य है वो सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या रहती है। अनुसूचित जाति का सर्वाधिक जो प्रतिशत वाला राज्य है वो पंजाब है। एससी जनसंख्या सबसे ज़्यादा रहती है सीतापुर में और सबसे कम एससी जनसंख्या जो रहती है वो बागपत में है, ठीक है। और ये 2011 में भी चेंज हो गया, मैं 2001 का ले रखा है, लेकिन 2011 में आपको बता दूं एसटी जो जनसंख्या है सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या है वो सोनभद्र में रहती है और सबसे कम जो जन जनसंख्या है वो बागपत में रहती है। तो दोनों का बागपत है सबसे कम और सबसे ज़्यादा जो है वो सोनभद्र है, ठीक है। और ये आप फैक्ट दे सकते हैं। अब बात करते हैं शिक्षा और संस्कृति के बारे में। तो उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख सांस्कृतिक क्षेत्र हैं वो है ब्रज। ब्रज मतलब जो मथुरा और आगरा के आसपास का क्षेत्र है, अवध मतलब जो लखनऊ के आसपास का क्षेत्र है, बुंदेलखंड जो झांसी के आसपास का क्षेत्र है, रुहेलखंड यानी जो बरेली के आसपास का क्षेत्र है, और भोजपुरी क्षेत्र मतलब पूरा पूर्वांचल, ठीक है। पूर्वांचल मतलब लखनऊ से ले लखनऊ से आप चले तो बिहार की तरफ जितना भी एरिया पड़ेगा जहाँ पे भोजपुरी बोली जाती है। मध्यकाल में स्थापत्य कला की जो दो, दो प्रमुख शैलियाँ थी वो शर्की थी और मुगल थी। मुगल मतलब आगरा की जो शैली थी। और मध्यकाल की प्रमुख चित्रकला शैलियाँ कौन थी? मुगल, आगरा और मथुरा जो ब्रिज वाली है, और बुंदेली शैली, ये तीन थी चित्रकला शैलियाँ। शर्की शैली की जो सर्वो सर्वोत्कृष्ट नमूना है जो शर्की शैली में बनी है वो अटाला मस्जिद है, जौनपुर में जो बनी है मस्जिद। मुगल शैली की जो सर्वोत्कृष्ट नमूना जो है वो ताजमहल है। प्रदेश का जो एकमात्र शास्त्रीय नृत्य है वो है कथक, और कथक के जो प्रसिद्ध घराने हैं वो लखनऊ है और वाराणसी है, ठीक है। कथक नृत्य में ठुमरी गायन का जो समावेश किया था वो बिंदा दिन ने किया था। अभी किस घराने के ये पूरा भी क्लियर होगा। तबला एवं सितार का आविष्कार किया था अमीर खुसरो ने। अकबर के जो दरबारी तानसेन पारंगत थे वो राग दीपक और वीणा वादन में पारंगत थे। आधुनिक शास्त्रीय गायन का जो पिता जिन्हें कहा जाता है वो उस्ताद फैयाज खान को कहा जाता है, जो आगरा घराने के थे। आगरा घराने की जो उत्पत्ति हुई थी वो अलख दास और मलूक दास इन्होंने किया था और ख्याल गायकी के लिए प्रसिद्ध थे, ठीक है। अच्छा देखिए, मैं थोड़ा सा स्पीड में बोल रहा हूँ इसलिए क्योंकि मैं चाहता हूँ नहीं कि ज़्यादा बहुत लंबी वीडियो बने, तो क्योंकि आपको रिवाइज करना है ये चीज़ पूरी। लखनऊ घराना जो था, लखनऊ घराना जो प्रमुख इंसान है वो बिंदादीन है और बिरजू महाराज हैं। ये दोनों कथक में हैं। बिरजू महाराज और बिंदादीन बहुत फेमस हैं। कुदऊ सिंह पंडित अयोध्या प्रसाद ये पखावज वादक हैं, ठीक है। और बेगम अख्तर जो थी वो गज़ल गायिका है, मतलब अभी भी है गज़ल गायिका। किराना घराना जो है मुजफ्फरनगर, वो भीमसेन जोशी, अब्दुल करीम खान, गंगूबाई हंगल और रोशन आरा, ये सारे लोग ख्याल गायकी हैं। किराना घराना जो अभी मुजफ्फरनगर के वहाँ पे घराना है। अच्छा, ये घराना आपको क्लियर हो रहा हो ना, बार की बात नहीं हो रही है। एक जगह का जहाँ पे कोई अगर कोई कल्चर चल रहा है उनके फिर उसके बाद जो जो भी शिष्य बनते हैं, अब शिष्य कुछ भी हो सकते हैं, या तो हो सकता है उनके परिवार के शिष्य हों या कोई भी उनसे जुड़ा हो जिन्होंने उनसे सीखा हो, तो वो घराना कहा जाता है कि उनके। जैसे पाकिस्तान में बहुत से जो गायकी घराने हैं वो आज भी पंजाब के घराने हैं, तो मतलब घराना इस तरीके से चलता है। अब बात करते हैं बनारस घराने की। तो बनारस घराने में देखिए पंडित सामता प्रसाद मिश्र जो थे वो गुदई महाराज जी ने कहा जाता था, और किशन महाराज और।
ये कंठे महाराज, ये तीनों जो हैं ये लोग तबला वादक में बहुत ही महारत हासिल थी इन लोग की। बिस्मिल्लाह खां और मुमताज़ खां ये दोनों लोग सहनाई वादक में, पंडित रविशंकर प्रसाद सितार वादक, ठीक है। गिरजा देवी, रसूलन बाई, छोटी मैना और बड़ी मैना, ये सब लोग ठुमरी गायकी में बहुत फेमस थे। इटावा घराना जो है, गौरीपुर घराना, ये लोग सितार वादन के लिए बहुत प्रसिद्ध है। तो ये प्रमुख घराने जो थे, घराने तो वैसे और भी है, इलाहाबाद घराना, इलाहाबाद एक तरह से संस्कृति वहाँ के भी है। तो ये मेन मेन है, यहाँ से आपको क्वेश्चन डायरेक्ट बन सकता है। अब प्रमुख मेले की बात करें तो जो कुंभ का मेला लगता है वो प्रयाग में लगता है बारह साल में। माघ मेला जो है वो भी प्रयाग में लगता है माघ माघ महीने में, जैसे अभी माघ महीना ही चल रहा है, इसके बाद फागुन चलेगा, इससे पहले पूस था। अच्छा, जो ये आपका है काकोरा मेला, ये है बदायूं में लगता है, और यहाँ बदायूं में इसे महाकुंभ कहा जाता है, रुहेलखंड का छोटा कुंभ। बटेश्वर मेला जो है वो पशु मेला है, आगरा में लगता है ऊँट का। ददरी मेला जो है वो बलिया में लगता है, वो भी पशु मेला है। नौचंदी मेला मेरठ में, आपको पता होगा नौचंदी, वैसे जो नौचंदी एक ट्रेन भी जाती है, मेरठ में नौचंदी मेला लगता है। गढ़मुक्तेश्वर मेला, गढ़मुक्तेश्वर बताया था मैंने, हापुड़ का है, ये हापुड़ में लगता है। और बलिया या हापुड़ में जो दोनों मेले लगते हैं ये कार्तिक पूर्णिमा को लगते हैं। कार्तिक मतलब कार्तिक मास की पूर्णिमा को, कार्तिक मतलब जो अक्टूबर नवंबर के टाइम पीरियड पड़ता है, कार्तिक मास की अमावस्या को दीपावली मनाई जाती है, पूर्णिमा को ये त्यौहार मनाए जाते हैं, मतलब ये मेला लगता है। देवा शरीफ मेला बहुत ही ज़्यादा फेमस है, बाराबंकी में लगता है। सैयद सालार मेला ये बहराइच में है। परिक्रमा मेला नैमिषारण्य सीतापुर में। नाथ मेला ये लखीमपुर खीरी में लगता है। देवी पाटन मेला ये बलरामपुर में लगता है। मेला जो है वो वृंदावन और वाराणसी में लगता है। तो ये प्रमुख मेले रहे, ठीक है। अब बात करते हैं प्रमुख लोक नृत्य। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं धोबिया नृत्य। ये पूर्वांचल क्षेत्र में मनाया जाता है, जितना ये भोजपुरी प्रदेश है यहाँ पे धोबी समुदाय जो है वो लोग इसको मनाते हैं। दूसरा है चरकुला नृत्य। चरकुला नृत्य ब्रज क्षेत्र में मनाया जाता है, जो आपका मथुरा वाला क्षेत्र है। यहाँ पे क्या करते हैं, जो निवासी होते हैं बैलगाड़ी और जो रथ का पहिया होता है उस पर मतलब घड़े रख के और फिर नृत्य करते हैं। तो ये चरकुला नृत्य जो है ब्रजवासियों का है। उसके बाद है धुरिया नृत्य। धुरिया नृत्य जो है वो बुंदेलखंड में है। बुंदेलखंड के जो झांसी के आसपास के जो लोग हैं वहाँ पे जो कुम्हार जाति के लोग हैं, प्रजापति, वो लोग इस नृत्य को बनाते मनाते इस इस नृत्य को करते हैं। इसमें करते क्या है, वो स्त्री का वेश धारण कर लेते हैं और उसके बाद नृत्य करते हैं। चौथा है नटवरी नृत्य। नटवरी नृत्य जो है ये भी पूर्वांचल क्षेत्र में मनाया जाता है। ये अहिरों के द्वारा, अहिर जो जाति है उनके द्वारा मनाया जाता है। मतलब यह नृत्य जो है नक्कारों के सुरों पर किया जाता है। तो ये चीज़ आप नटवरी नृत्य के बारे में आप जान सकते हैं। कार्तिक नृत्य जो है, कार्तिक नृत्य जो है कार्तिक माह में मनाया जाता है। कार्तिक माह मैंने बताया तो वही अक्टूबर नवंबर के टाइम पे, और बुंदेलखंड क्षेत्र में मनाया जाता है। श्री कृष्ण और गोपियाँ सब लोग बनते हैं और नृत्य करते हैं। शौरा नृत्य जो है वो बुंदेलखंड किसान जो है उनकी जब फसल कटती है उसके खुशी मनाते हैं। जैसे अभी लोहड़ी मनाई जाती है उसी तरीके से ये भी मनाया जाता है।
धीवर नृत्य जो है, धीवर नृत्य जो है ये ये भी सेम कहार जातियों के द्वारा मनाया जाता है और अनेक शुभ अवसरों पर किया जाता है। तो मेन जो है जातियों से रिलेटेड है, मतलब जो नृत्य है। कलाबाजी जो है, कलाबाजी आप समझ सकते हैं जो करतब दिखाने वाले, तो इसमें अवध क्षेत्र में मनाया जाता है ये जो कलाबाजी वाला है, और इसमें करतब दिखाया जाता है एक तरह से, उस तरीके से नृत्य टाइप का होता है। मोर बाजा लेकर कच्ची घोड़ी पर बैठकर नृत्य करते हैं, तो इस तरीके से ये कलाबाजी होती है। नौटंकी जो होती है, तो नौटंकी से आप वैसे तो समझ में आ ही रहा है कि नौटंकी की बात क्या होती है। हाथरसी और कानपुर जो है नाट्य शैलियों में वहाँ पे ही होता है, एक तरह से प्ले टाइप का होता है, उस तरीके से मतलब नुक्कड़ तरीके से नाटक करते हैं, उस चीज़ को कहते हैं। प्रमुख लोकगीत जो है, तो सबसे लोकगीत से भी डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। जैसे मुझे याद है पिछली बार अभी चैती वाला क्वेश्चन आया था, चैती वाला, अभी अभी पहुंचेंगे उस क्वेश्चन पे। तो सबसे पहला जो है बिरहा, तो जो भोजपुरी प्रदेश के वो जानते हैं बिरहा मुकाबला बहुत आता है। तो बिरहा जो है पूर्वांचल का प्रसिद्ध लोकगीत है। इसमें होता क्या है कि जो लोग मतलब कोई घटना को बताते हैं और फिर बहुत ही एक तरह से बहुत ही वीर रस में तरीके से और वैसे बताते हैं। रशिया जो है ब्रजभूमि मनाया जाता है, ब्रजभूमि में श्री कृष्ण की उपासना करते हैं और उसी मतलब उसी को गा गा के वो कृष्ण जी की भक्ति करते हैं। आल्हा, आल्हा देखिए सब आप देखो, आपको पता होगा महोबा आल्हा उदल के बारे में, अगर नहीं जानते हैं तो उस एरिए में आल्हा उदल की कहानियाँ चलती हैं, मतलब उनके किस्से बताए जाते हैं। वो लोग बहुत वीर थे, तो वो वीर रस की पूरी मतलब बताई जाती है। तो वो जो गीत गाते हैं वो बुंदेलखंड प्रदेश में होता है, वैसे तो कन्नौज तक आता है वो पूरा, वहाँ पे भी बहुत होता है। तो ये आल्हा है। उसके बाद बात करना है कजरी। कजरी जो है अवध क्षेत्र में गाई जाती है। सावन के जब महीना जब आता है उसके बाद उस वक्त महिलाएं गाती हैं इस गाने को, कजरी को। चैती की बात करें, चैता ही बोलते हैं, चैती बोलते हैं। ऋतु गीत है, मतलब ये फागुन पूर्णिमा से चैत पूर्णिमा के दौरान मनाया जाता है। फागुन पूर्णिमा बता रहा हूँ, अभी माघ चल रहा है, अभी फागुन आ जाएगा। फागुन पूर्णिमा यानी होली से चैत पूर्णिमा यानी अगले महीने तक, चैत पूर्णिमा तक, फागुन पूर्णिमा से चैत पूर्णिमा के दौरान इसको चैती को मनाया जाता है, ठीक है। मतलब ऋतु गीत है, गाते हैं। अब बात करते हैं प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान और संग्रहालय की। तो प्रदेश में जो राजकीय संग्रहालयों की कुल संख्या जो है वो चौदह है। राज्य में जो सबसे पुराना संग्रहालय है वो राजकीय संग्रहालय लखनऊ में है, अठारह में बसा था, मतलब बनाया गया था उसे। राज्य में कुल तीन राजकीय बौद्ध संग्रहालय हैं, एक गोरखपुर वाला है, एक कुशीनगर का है, एक पिपरहवा का है, मतलब आप देख लीजिए, प्रोनाउंस कर लीजिए, सिद्धार्थनगर में है ये। एकमात्र जो जैन संग्रहालय है वो मथुरा में है, 2003 में उसे स्टैब्लिश किया गया था। राज्य में जो टीवी सेवा की शुरुआत की थी वो 1975 में ही की गई थी लखनऊ से, ठीक है। आपको जो मतलब इंपॉर्टेंट जो एकेडमी है उन वो कहाँ पे है और कब बसे, मतलब कब उनको स्टेब्लिश किया गया था, आप इसको देखिए। प्रयाग संगीत सम्मेलन जो है इलाहाबाद, उसको स्टेब्लिश किया गया था, उसकी स्थापना हुई थी 1926 में। राज्य ललित कला अकादमी जो है लखनऊ की, उसको स्टेब्लिश किया गया था उन्नीस सौ बासठ में। यूपी संगीत नाटक अकादमी, तो इसको किया गया था उन्नीस में। आप देख सकते हैं 1926 और 26 को रिवर्स कर दीजिए बासठ, बासठ के बाद एक साल बाद तिरसठ, तो आप सीक्वेंस याद रखिएगा। और राष्ट्रीय कथक संस्थान जो है लखनऊ का, उसे उन्नीस सौ अट्ठासी और नवासी में बनाया गया था, ठीक है, बसाया गया था।
स्थापना की गई थी उसकी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर संग्रहालय जो पुस्तकालय है वो रामपुर में है, 2004 में स्टैब्लिश किया गया था। सारनाथ संग्रहालय जो है वो सारनाथ वाराणसी में है, 1904 में उसको स्थापना की गई थी उसकी, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। राज्य के जो केंद्रीय विश्वविद्यालय हैं जो मेन मेन है, इससे भी क्वेश्चन आया था पिछली बार, सबसे पुरानी विश्वविद्यालय पूछा गया था। तो इलाहाबाद जो यूनिवर्सिटी है वो अठारह सतासी में बसी है, मतलब बनाया गया, उसे इस्टेब्लिश किया गया है। बीएचयू और बीएचयू मतलब काशी हिंदू विश्वविद्यालय यानी बनारस हिंदू विश्वविद्यालय 1916 में इसकी स्थापना की गई। एएमयू यानी अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय अलीगढ़ में जो है 1921 में, और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी लखनऊ उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है। अब बात करते हैं प्रमुख शोध संस्थान की। तो भारतीय विश्व अनुसंधान केंद्र, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान और भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, ये चारों जो है वो लखनऊ में है, ठीक है। तो आप इन सबको एक लखनऊ की तरह से याद रखिए कि मतलब ये चार जो है विश्व वाला वनस्पति, औषधि और गन्ना, ये लखनऊ में है, ठीक है। लेकिन उत्तर प्रदेश गन्ना अनुसंधान काउंसिल जो है वो शाहजहांपुर में है, ठीक है। अब कानपुर में क्या है, कानपुर में जो दो है मेन इंपॉर्टेंट वो है नेशनल शुगर रिसर्च, मतलब जो गन्ना देखिए लखनऊ में है, लेकिन जो चीनी पे रिसर्च हो रहा है वो कानपुर में हो रहा है। और भारतीय दलहन का जो शोध संस्थान शोध संस्थान है ये भी कानपुर में, तो ये दोनों आप ये याद रखिए। अब बरेली में दो चीज़ें, भारतीय भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान आईवीआरआई बोला जाता है, और केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान, ये दोनों बरेली में है, ठीक है। अब बात करते हैं बनारस की, तो भारतीय साग भाजी मतलब वेजिटेबल का जो रिसर्च होता है वो बनारस में होता है। Indian Institute of Handloom Technology, मतलब हैंडलूम जो हाथ से बनते हैं जो भी जो चीज़ें, मतलब उसकी टेक्नोलॉजी जो पूरा इंस्टीट्यूट है वो बनारस में है, ठीक है। अब ये दोनों इंस्टीट्यूट याद रखिएगा। भारतीय चरागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान झांसी में है। केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान जो है वो मथुरा में है। और भारतीय कालीन प्रौद्योगिकी संस्थान ये भदोही में है। कालीन को तो आप जान ही रहे हैं, कालीन पूरा उधर उधर एरिया ही है, भदोही, मिर्ज़ापुर, ये आसपास का एरिया पूरा कालीन से ही भरा हुआ है। यहाँ पे प्रथम सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क जो बनाया गया था वो गौतम बुद्ध नगर में बनाया गया। अच्छा देखिए, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट पे ए, मैंने पूरा एक वीडियो बना रखा है, पूर्वी उत्तर प्रदेश अलग, पश्चिमी उत्तर प्रदेश अलग। ये वीडियो आपको देखिए या तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी लिंक, या तो आप वीडियोस में जाके देख लीजिएगा। वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, वहाँ से भी एक क्वेश्चन आपको एक दो क्वेश्चन बनेगा। जैसे छब्बीस अक्टूबर वाले एक एग्जाम में बना था और वीडियो में भी एक दो एग्जाम एक दो क्वेश्चन आए थे, तो आप उसे देख लीजिएगा एक बार। अब बात करते हैं सिंचाई के प्रमुख साधन जो है, तो सबसे ज़्यादा जो है नलकूप से होता है, उसके बाद नहर से होता है, उसके बाद कुआं, फिर झील और तालाब, ठीक है। सबसे प्राचीन जो नहर है यूपी की वो पूर्वी यमुना नहर है, और सर्वाधिक लंबी नहर जो है वो शारदा नहर है, ठीक है। यूपी में जो प्रथम वन नीति आई थी वो उन्नीस सौ बावन में आई थी, द्वितीय वन नीति उन्नीस सौ अंठानवे में आई थी, और जो वन महोत्सव मनाया जाता है वो एक से सात जुलाई मनाया जाता है, ठीक है। यूपी का जो राष्ट्रीय उद्यान है वो दुधवा नेशनल पार्क है, और कुछ जो वन्य जीव विहार हैं उनकी हम बात करते हैं। इससे पहले जरा एक थोड़ा सा ये जो डेटा है ये कर लीजिए। यूपी में सबसे बड़ी जनजाति है वो थारू जनजाति है और सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति किस जिले में है वो सोनभद्र में है, ठीक है। अब वन्यजीव विहार की बात करते हैं तो चंद्रप्रभा वन्यजीव विहार जो है वो चंदौली में है, ठीक है। हस्तिनापुर वन्यजीव विहार जो है वो मेरठ में है, मुजफ्फरनगर में, और सबसे बड़ा है ये हस्तिनापुर वाला। महावीर स्वामी वन्यजीव विहार ये ललितपुर में है, ये सबसे छोटा है, ठीक है। अब बात करते हैं कछुआ वन्यजीव विहार, ये वाराणसी में है। और अब बात करते हैं कुछ पक्षी विहार की, तो नवाबगंज जो पक्षी विहार है वो उन्नाव में है और लाख भौशी जो पक्षी विहार है वो है कन्नौज में और सबसे बड़ा है। पटना पक्षी विहार ये पटना में नहीं एटा में है, सबसे छोटा है, ठीक है। और यूपी में जो एकमात्र परमाणु विद्युत ऊर्जा केंद्र है वो नरौरा में है, बुलंदशहर में। तो ये चीज़ आप ये समझ लीजिए पूरा इस वीडियो में जितना भी निचोड़ था। और कुछ चीज़ें जो मैंने छोड़ दी हैं आप एक बार उसको थोड़ा सा कर लीजिए, एक दो चीज़ें हैं। तो देखिए सबसे पहले तो आप एक वो कर लीजिए कि जो प्रमुख उत्पादन है कि किस किस चीज़ में यूपी आगे है, तो उस चीज़ को मैं जब वीडियो बना रहा था तब मैंने उसको ध्यान नहीं दिया, बाद में मेरे को याद आया, तो आप उसको एक बार क्लियर कर लीजिएगा। और बाकी एक दो चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ, अभी सुन लीजिए आप, यहीं से क्लियर हो जाएगा आपको कि जो प्रथम राज्यपाल थे वो कौन थी, वो श्रीमती सरोजिनी नायडू थी, और अभी राज्यपाल कौन है वो राम नायक है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के जो प्रमुख मुख्यमंत्री जो, जो पहले जो मुख्यमंत्री थे वो गोविंद वल्लभ पंत थे, गोविंद वल्लभ पंत। और जो अभी मुख्यमंत्री हैं आपको पता होगा योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश विधानसभा के अध्यक्ष जो पहले थे वो राजर्षि पुरुषोत्तम दास टंडन थे, और अभी कौन है, हृदय नारायण दीक्षित। तो ये विधानसभा जो अध्यक्ष हैं इनको भी याद रखिएगा आप। और उत्तर प्रदेश विधान परिषद के जो पहले सभापति थे वो थे चंद्रभाल, और जो अभी है वो रमेश यादव हैं। इससे पहले गणेश शंकर पांडे थे, अभी रमेश यादव हैं। तो बस ये तीन चार चीज़ें थी, इनको आप याद रख लीजिए। बाकी जितना भी आप कर सकते हैं उतना करिए। ये पूरा मैंने यहाँ पे समराइज़ किया है, आप मतलब कि अधिकतर चीज़ें मैंने कवर कर ली है पूरी, जो जो चीज़ इंपॉर्टेंट थी, जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं और जहाँ से क्वेश्चन अभी पिछली बार आए हैं, मैंने सारे पेपर का एनालिसिस किया है, उसके बाद मैंने बता रहा हूँ। तो आप अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों में और बताइए कि इस वीडियो को ज़रूर देखें। और इस वीडियो को आप कम से कम दो बार देखिएगा। अभी आप एक बार देख रहे हैं तो पूरा देख लीजिएगा, और उसके बाद एग्ज़ाम से आप लगभग एक दो घंटे पहले या आप कुछ देर पहले आप उसको पूरा देख लीजिएगा एक बार। वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं है, आप चाहें तो थोड़ा बहुत टाइम निकाल के देख सकते हैं, ठीक है। तो बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने का, और चैनल पे अगर नए आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो बहुत बहुत।